हमारे वीडियो मसीहियों को बाइबल सिखाने के लिए और उन लोगों के लिए बनाए जाते हैं जो सच्चे परमेश्वर को ढूंढ रहे हैं। किसी अन्य धर्म की आलोचना करना या उसके अनुयायियों का अपमान करना हमारा उद्देश्य बिल्कुल नहीं है। लेकिन कई क्षेत्रों में बाइबल की शिक्षाएँ अन्य धर्मों के साथ मेल नहीं खाती। इसलिए अगर किसी को बाइबल की शिक्षाओं से ठेस पहुँचती हो तो कृपया हमारे वीडियो ना देखें। वैलेंटाइन डे कहाँ से आया? क्या वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए? आज अगर मैं किसी जवान लड़के या लड़की से पूछ लूँ कि वैलेंटाइन डे क्या है तो वे मुस्कुराने लगते हैं। क्यों? क्योंकि वैलेंटाइन डे को जोड़ दिया गया है लव और रोमांस के साथ। आमतौर पर कोई अविवाहित लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को फूल देगा, चॉकलेट देगा या कोई और गिफ्ट देगा। लड़का लड़की एक दूसरे को लव के कार्ड देंगे, जिसमें दिल, कबूतर, फूल इत्यादि बने होते हैं। मैंने ये भी देखा है कि जो लोग विदेशी संस्कृति का बहिष्कार करते हैं, वे भी अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के साथ वैलेंटाइन डे ज़रूर मनाते हैं। लेकिन अगर मैं किसी से पूछूँ कि भाई क्यों मनाते हैं वैलेंटाइन डे, तो आमतौर पर किसी को पता नहीं होता। मतलब लोग सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि अरे हमें क्या करना है वैलेंटाइन डे के बारे में जानकर, हम तो बस अपने पार्टनर के साथ एंजॉय करेंगे। अब वैलेंटाइन डे सही है या गलत, इसे मनाना चाहिए या नहीं, ये मैं आगे बताऊँगा, लेकिन पहले इसका थोड़ा सा इतिहास देख लेते हैं। तो वैलेंटाइन डे का रिवाज कहाँ से आया? तीसरी सदी में तीन ऐसे विख्यात शख्स थे जिनके नाम वैलेंटाइन थे। उनमें से दो तो इटली के थे, जिनको तीसरी सदी में ही मारा गया। तीसरा वैलेंटाइन नॉर्थ अफ्रीका में था और वो भी तीसरी सदी में ही मारा गया था। लेकिन जो किस्सा सबसे अधिक प्रचलित है उसके आधार पर यह माना जाता है कि तीसरी सदी में रोम में जब सम्राट क्लॉडियस का शासन था तो उसने सैनिकों के विवाह करने पर प्रतिबंध लगा दिया था, यह कहकर कि शादीशुदा सैनिक अच्छे सैनिक नहीं होते, मतलब वे ठीक से लड़ते नहीं हैं। लेकिन रोम में ही सेंट वैलेंटाइन नाम का एक पुरोहित था जिसको यह बात उचित नहीं लगी, इसलिए वह चुपके से उन सैनिकों की शादी करवा देता था जो प्रेम में पड़े होते थे, इन लव।
इस वजह से एक दिन उसको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। माना जाता है कि जेल में वैलेंटाइन को जेलर की बेटी से प्रेम हो गया। एडी दो सौ उनहत्तर में अपने मृत्युदंड से पहले वैलेंटाइन ने जेलर की बेटी को एक विदाई पत्र लिखा, जिसमें उसने कुछ यूं हस्ताक्षर किए, लव योर वैलेंटाइन, मतलब प्रेम सहित तुम्हारा वैलेंटाइन। इस तरह वैलेंटाइन का नाम युवक और युवतियों के प्रेम के साथ जुड़ गया, लव एंड रोमांस। और आगे की सदियों में सेंट वैलेंटाइन लव और रोमांस का चिन्ह बन गया। रोम देश के निवासियों का एक त्योहार था लूपरकेलिया, जो फरवरी महीने के मध्य में मनाया जाता था। माना जाता है कि इस त्योहार में चिट्ठियां डालकर लड़कों और लड़कियों के जोड़े बनाए जाते थे और फिर वो लड़का लड़की उस त्योहार की अवधि के दौरान गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन के रहते थे। फिर त्योहार खत्म होने के बाद उनमें से कुछ जोड़े आपस में शादी कर लेते थे। एडी चार सौ छियानवे अर्थात यीशु की मृत्यु से चार सौ तिरसठ साल बाद रोमन कैथोलिक चर्च के पोप गलेशियस ने 14 फरवरी के इस रोमी त्योहार को, जो अन्य जातियों का त्योहार था, उसे चर्च के साथ जोड़ दिया और उसे सेंट वैलेंटाइन को सम्मानित करने के दिन के रूप में घोषित कर दिया, क्योंकि वो प्रेमियों का विवाह करवाने के लिए शहीद हुआ था। तो वहां से रोमन कैथोलिक चर्च 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाने लगा। लेकिन मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि वैलेंटाइन डे का ना तो बाइबल से कोई ताल्लुक है और ना उन मसीहियों से जो बाइबल के आधार पर चलते हैं। चौदहवीं सदी तक आते आते वैलेंटाइन डे पूरी तरह से लव और रोमांस के साथ जुड़ गया। मतलब वैलेंटाइन डे पूरी तरह से लव और रोमांस का चिन्ह बन गया। वैलेंटाइन डे का पहला ग्रीटिंग कार्ड पंद्रहवीं सदी में आया। सत्रहवीं सदी तक आते आते ग्रेट ब्रिटेन के युवक और युवतियां, जिनको हम अंग्रेज कहते हैं, वे एक दूसरे को वैलेंटाइन डे के कार्ड और चिट्ठियां भेजने लगे। वहां से वैलेंटाइन डे की यह परंपरा बहुत जल्दी अमेरिका में भी फैल गई। आज हर साल 10 लाख वैलेंटाइन डे कार्ड भेजे जाते हैं। हर साल लगभग साढ़े तीन करोड़ दिल के आकार के चॉकलेट बॉक्स बेचे जाते हैं। हर साल वैलेंटाइन डे के लिए लगभग 22 करोड़ गुलाब के फूल उगाए जाते हैं विश्व भर में। केवल अमेरिका में ही वैलेंटाइन डे पर लगभग 200 करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं। तो देखा आपने कितना बड़ा बिजनेस बन चुका है आज वैलेंटाइन डे विश्व भर में।
लेकिन रोचक बात यह है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में खुद रोमन कैथोलिक चर्च को सेंट वैलेंटाइन की पहचान अर्थात आइडेंटिटी को लेकर कुछ संदेह हुआ कि जिस वैलेंटाइन को वे शहीद मानकर सम्मान देते थे वो कौन सा वैलेंटाइन था, क्योंकि तीसरी सदी में तो दो वैलेंटाइन शहीद हुए थे। तो इस संदेह के तहत उन्होंने सेंट वैलेंटाइन की उपासना करना बंद कर दिया। लेकिन संसार को इन सब बातों से क्या लेना देना? संसार तो वैलेंटाइन डे को गले लगा चुका था। वैलेंटाइन डे पर करोड़ों का बिजनेस होता है, जवान लड़के लड़कियों को लव और रोमांस का मौका मिलता है। तो बस संसार को और क्या चाहिए? सच्चाई कौन जानना चाहता है? वैलेंटाइन डे का चलन विश्व भर में इतना फैल चुका है कि अब ये केवल एक दिन का त्योहार नहीं, बल्कि सात दिन का त्योहार बन चुका है। वैलेंटाइन वीक, पूरा हफ्ता। कैसे? पहले दिन अर्थात सात फरवरी को रोज डे, मतलब लड़का अपनी प्रेमिका को गुलाब देता है। फिर अगला दिन प्रपोज डे, फिर चॉकलेट डे, फिर टेडी डे, फिर प्रॉमिस डे, फिर हग डे, फिर किस डे। तो कुछ लोग यहां पर कहेंगे कि ब्रदर, वैलेंटाइन डे केवल एक प्रेमी और प्रेमिका के बीच नहीं होता, बल्कि वैलेंटाइन डे के दिन आप किसी को भी गुलाब दे सकते हैं या चॉकलेट दे सकते हैं या गिफ्ट दे सकते हैं जिनसे आप प्रेम करते हैं, जैसे कि आपकी माँ, बहन, पत्नी इत्यादि। तो इसका जवाब यह है कि जब भी किसी परंपरा का विकास होता है तो उसकी शाखाएं किसी भी दिशा में चली जाती हैं। लोग अपने अपने हिसाब से उसे किसी भी दिशा में खींच लेते हैं, क्योंकि इन पर कोई रोक टोक तो लगा नहीं सकता। लेकिन वैलेंटाइन डे तो आज विश्व भर में प्रेमियों के दिन के रूप में ही प्रचलित है। आप जरा उन प्रेमियों से पूछ कर देखिए जो वैलेंटाइन डे पर अपनी गर्लफ्रेंड को गुलाब या दिल के आकार का चॉकलेट का डिब्बा या प्रेम भरा कार्ड इत्यादि गिफ्ट देते हैं कि क्या गर्लफ्रेंड मिलने से पहले वे अपनी बहन या माँ को भी ये सब देते थे हर वैलेंटाइन डे पर? शायद ही कोई होगा जो ऐसा करता होगा। ज़्यादातर तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ही एक दूसरे को गुलाब और चॉकलेट सब देते हैं वैलेंटाइन डे पर। मैंने तो आज तक नहीं देखा कि एक भाई अपने भाई को वैलेंटाइन कार्ड देता हो या एक बेटा अपने पिता को गुलाब या चॉकलेट देता हो वैलेंटाइन डे पर। कार्ड और गिफ्ट तो कोई भी कभी भी दे सकता है, चाहे वो माँ हो, बहन हो, भाई हो, पिता हो, पति या पत्नी हो या कोई और जिससे आप प्रेम करते हैं, जैसे बर्थडे पर, एनिवर्सरी पर इत्यादि। उसके लिए किसी वैलेंटाइन डे की जरूरत नहीं है।
वैलेंटाइन डे तो युवा लड़के लड़कियों के लव और रोमांस से ही ताल्लुक रखता है। इसीलिए आज विश्व भर में वैलेंटाइन डे इतने ज़ोर शोर से मनाया जाता है, इतना खर्चा किया जाता है। अगर आप बाहर सड़क पर यह सवाल किसी से पूछेंगे तो आमतौर पर आपको यही जवाब मिलेगा, लव और रोमांस। इसीलिए वैलेंटाइन वीक में एक दिन प्रपोज डे भी होता है, जहाँ प्रेमी अपनी प्रेमिका को प्रपोज करता है। आपको पता है, चौदहवीं सदी से पहले वैलेंटाइन डे को लव और रोमांस से नहीं जोड़ा जाता था। एडी 1375 में जेफरी चौसर नामक के एक अंग्रेज कवि ने एक प्रसिद्ध कविता लिखी थी पंछियों पर, जिसमें उसने लिखा था कि 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे के दिन पंछी संभोग करने के लिए अपना जोड़ा ढूंढते हैं और मनुष्य भी। बस तब से वैलेंटाइन डे को लव और रोमांस के साथ जोड़ दिया गया, जो आज तक चल रहा है। तो ये तो था वैलेंटाइन डे के इतिहास, उसकी परिभाषा और उसके चलन के विषय में। लेकिन मुख्य सवाल यह नहीं है। मुख्य सवाल यह है कि क्या एक मसीही को वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए? देखिए, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता कि लोग वैलेंटाइन डे मनाते हैं कि नहीं। जैसा मैंने पहले बताया कि हमारे देश में जो लोग विदेशी संस्कृति का बहिष्कार करते रहते हैं, उनमें से भी बहुत से युवक और युवतियाँ खुशी-खुशी वैलेंटाइन डे मनाते हुए पाए जाते हैं। वे एक दूसरे को कार्ड, चॉकलेट, गुलाब इत्यादि देते हैं। अब मैं उनसे जाकर बहस नहीं करना चाहता कि यह गलत है या सही। ये उनका जीवन है, वे जैसे मर्जी जिएं, जो मर्जी करें। मेरा काम तो केवल इतना है कि मैं जाकर उन्हें यीशु का सुसमाचार सुनाऊं, परमेश्वर के प्रेम के विषय में बताऊं। एक बार जब किसी के जीवन में सच्चा और जीवित परमेश्वर यीशु मसीह आ जाता है तो उसे अपने आप सारी सच्चाइयों का ज्ञान हो जाता है। मेरी चिंता तो केवल उन लोगों के लिए है जो मसीह में आने के बाद भी इस सवाल से जूझते रहते हैं कि वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए कि नहीं। आज विदेशों में बहुत से चर्च और बहुत से क्रिश्चियंस यही कहते हैं कि अरे भाई, वैलेंटाइन डे मनाने में क्या बुराई है, ये तो प्रेम का त्यौहार है जहाँ दो प्रेमी एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं। अब अगर मैं संसार की नज़र से देखूँ तो मुझे वैलेंटाइन डे की यह परिभाषा इतनी बुरी नहीं लगेगी, लेकिन संसार के मूल्यों में और बाइबल के मूल्यों में बहुत अंतर है। बाइबल प्रेम अर्थात लव के विरुद्ध नहीं है, बल्कि पूरी बाइबल ही एक लव स्टोरी है, एक प्रेम कहानी, जिसमें एक प्रेम करने वाला पिता अपने इकलौते पुत्र के लिए दुल्हन ढूँढने निकलता है और जब दुल्हन मिल जाती है तो पता चलता है कि उस दुल्हन में पाप है, बल्कि वो सिर से पांव तक पाप में डूबी हुई है।
तब पुत्र अपनी दुल्हन को पापों से शुद्ध करने के लिए अपना बलिदान देता है और दुल्हन को शुद्ध कर देता है, अर्थात चर्च को, जो सच्चे मसीहियों से बनता है। फिर पुत्र यह कहकर वापस अपने पिता के पास चला जाता है कि वो बहुत जल्दी अपनी दुल्हन को लेने आएगा और उसे पिता के सामने पेश करेगा विवाह के लिए, जैसा प्रकाशित वाक्य उन्नीस सात से नौ में लिखा है। तो पूरी बाइबल तो प्रेम के विषय में ही है, लेकिन किस तरह का प्रेम? वो प्रेम नहीं जो आजकल टीवी, फिल्मों या हमारे समाज में देखने को मिलता है, जिसको लोग रोमांस भी कहते हैं। नहीं, वो प्रेम नहीं, बल्कि एक ऐसा प्रेम जिसकी बुनियाद स्वयं के बलिदान पर खड़ी होती है, ना कि स्वार्थ और कामुकता पर, selfishness and sexual desires. No, एक ऐसा प्रेम जिसकी मिसाल यीशु मसीह ने दर्शाई अपने बलिदान से। बाइबल का सेंट वैलेंटाइन से या वैलेंटाइन डे से कोई संबंध नहीं है। तो कोई यहां कहेगा कि अरे भाई, मान लिया कि बाइबल में सेंट वैलेंटाइन या वैलेंटाइन डे का कोई जिक्र नहीं है, यह भी मान लिया कि बाइबल में किसी और त्यौहार का भी कोई जिक्र नहीं है, लेकिन अगर वैलेंटाइन डे पर हम अपने किसी प्रियजन को कोई गिफ्ट देना चाहें तो क्या नहीं दे सकते? क्या बाइबल ये नहीं सिखाती कि अगर एक मसीही किसी दिन को मनाना चाहता है तो वो मना सकता है? रोमियो के चौदह चार से पांच में, तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोष लगाता है? मतलब हर कोई यीशु का सेवक है, तो हमें यीशु के सेवक पर दोष लगाने का अधिकार नहीं है। तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोष लगाता है? उसका स्थिर रहना या गिर जाना उसके स्वामी ही से संबंध रखता है, मतलब यीशु से संबंध रखता है। वरन वह स्थिर ही कर दिया जाएगा क्योंकि प्रभु उसे स्थिर रख सकता है। कोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़कर जानता है और कोई सब दिन एक सा जानता है। हर एक अपने ही मन में निश्चय कर ले। देखिए, अगर आपको अपने किसी प्रियजन को कोई गिफ्ट या कार्ड देना है तो वैलेंटाइन डे ही क्यों? यह सवाल आप अपने आप से पूछिए। कहीं ऐसा तो नहीं कि मसीह होने के बाद भी आप संसार के रीति रिवाजों से प्रभावित हो रहे हैं। एक मसीही के लिए किसी भी दिन को मनाने से पहले यह सोचना बहुत आवश्यक है कि वो त्योहार किन मूल्यों को दर्शाता है, किन मूल्यों का प्रतिनिधित्व करता है। What values does that festival represent? जिस तरह के लव और रोमांस का वातावरण वैलेंटाइन डे के दिन देखने को मिलता है, बाइबल उसे व्यभिचार कहती है, एडल्ट्री। क्यों? क्योंकि शादी से पहले किसी से रोमांस करना, उसे कामुकता से गले लगाना या कामुकता से चूमना, इन सबको बाइबल व्यभिचार कहती है।
बाइबल के आधार पर एक लड़का और लड़की के बीच में किसी भी प्रकार का रोमांस या शारीरिक संबंध जिसमें कामुक भावनाएँ हों, वो केवल शादी के बाद अपने पति या पत्नी के साथ ही होना चाहिए, अन्यथा नहीं। आपका जो सवाल है कि एक मसीही को किसी भी दिन को मनाने की स्वतंत्रता है, उसका जवाब समझने के लिए हम अगली आयत पढ़ते हैं, रोमियो का चौदह छह। जो किसी दिन को मानता है वह प्रभु के लिए मानता है। मतलब क्या हुआ? अगर कोई किसी दिन को मनाना चाहता है तो वो प्रभु के लिए मनाए। अब आप ही मुझे बताइए कि वैलेंटाइन डे पर आज की युवा पीढ़ी जो करती है उसमें किस तरह यीशु की महिमा होती है? अगर महिमा नहीं होती बल्कि उसमें पाप हो रहा हो तो फिर वैलेंटाइन डे मनाने का क्या अर्थ रह गया? कुछ लोग यहां पर तर्क करेंगे कि एक जवान लड़का लड़की के बीच में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का संबंध कोई खराब संबंध नहीं होता, बल्कि वो तो एक मासूम प्यार होता है, पपी लव। तो मैं यहां पूछना चाहूंगा कि आप किसको धोखा दे रहे हैं, अपने आप को या किसी और को? अगर आप बुरा ना माने तो क्या आप इस बात की कल्पना कर सकते हैं कि आपकी बहन किसी की गर्लफ्रेंड है और वो वैलेंटाइन डे के दिन अपने बॉयफ्रेंड के साथ किसी सुनसान से पार्क में अकेली बैठी हुई है? मुझे पता है आपको अच्छा नहीं लगेगा। एक लड़का लड़की जब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनते हैं तो आपको क्या लगता है कि वे केवल एक दूसरे से बातें करने के लिए बनते हैं? नहीं, उनका रिश्ता जो हाथ पकड़ने से शुरू होता है वो आगे जाकर कहां तक पहुंचता है ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन आजकल ये सब बहुत साधारण हो गया है, नॉर्मल। और सबसे ज़्यादा तो ये वैलेंटाइन डे पर होता है। अगर इस चलन के बीच में कोई आता है तो वो है ये बाइबल, जो लोगों को रोकती है और उनकी आंखें खोलने की कोशिश करती है कि जहां आप जा रहे हैं वहां खाई है, अगर आप गिरेंगे तो बहुत चोट लगेगी। लेकिन युवाओं को यह रोका टोकी अच्छी नहीं लगती, इसीलिए वे बाइबल से दूर रहना चाहते हैं। समस्या यह है कि इन विषयों पर कोई बात नहीं करना चाहता। चर्चों में भी इस विषय पर स्पष्ट रूप से कुछ नहीं बताया जाता जवान लड़के लड़कियों को। आज 16-17 साल की लड़कियों के गर्भपात यानी अबॉर्शन क्यों हो रहे हैं? क्योंकि वैलेंटाइन डे जैसी परंपराओं को बढ़ावा दिया जा रहा है। फिल्मों और टीवी पर दिखाए जाने वाले प्रोग्राम इस आग में घी का काम करते हैं।
परमेश्वर ने आदम और हवा से क्या कहा था उत्पत्ति एक अट्ठाईस में? परमेश्वर ने उनको आशीष दी और उनसे कहा, फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ। मतलब परमेश्वर चाहता था कि एक स्त्री और पुरुष के बीच में लव, रोमांस, यौन संबंध, सेक्सुअल रिलेशन, ये सब हो, लेकिन शादी के बाद, क्योंकि तभी आप इन सब का सही मायनों में आनंद ले पाएंगे। लेकिन शैतान आकर आपसे झूठ बोलता है कि नहीं, ये सब शादी से पहले करोगे और एक से ज्यादा पार्टनर के साथ करोगे तो आपको ज्यादा आनंद आएगा। शैतान के झूठ में मत फंसिए। और अगर आप पहले से फंस चुके हैं तो आज ही यीशु से क्षमा मांगकर उसमें से बाहर आ जाइए। यीशु ना केवल आपको क्षमा कर देगा, बल्कि एक साफ सुथरा जीवन जीने के लिए आपका मार्गदर्शन भी करेगा। लव, रोमांस, यौन संबंध और शादी, इन विषयों को विस्तार से समझने के लिए आप मेरे दो संदेश देख सकते हैं, लव मैरिज और अरेंज मैरिज, और दूसरा शादी से पहले शारीरिक संबंध। इन दोनों के लिंक इस वीडियो के नीचे दिए हुए हैं। इसके अलावा एक और संदेश है, आत्मिक विवाह और शारीरिक विवाह, जिसमें मैंने यह समझाया है कि अगर किसी मसीही लड़का या लड़की को परमेश्वर उसका पार्टनर दिखा देता है तो बाइबल के आधार पर उस रिश्ते को शादी तक कैसे पहुंचाना है, उसका लिंक भी इसी वीडियो के नीचे दिया हुआ है। अब मैं आपको अपनी गवाही बताता हूं। जब मैं यीशु मसीह को नहीं जानता था तब मैं भी एक सांसारिक और शारीरिक जीवन ही जी रहा था। जो कुछ मैंने टीवी से, फिल्मों से और इस समाज से सीखा था, मैं भी बस वही कर रहा था। मैं सोचता था कि आत्मा और प्राण किसने देखे हैं? Who has seen the soul and the spirit? मैं तो सिर्फ शरीर को जानता हूं। शरीर को भूख लगती है, प्यास लगती है, शरीर की कुछ इच्छाएं होती हैं जिनमें कामुक इच्छाएं भी होती हैं, सेक्सुअल डिजायर्स। तो मैं सोचता था कि अगर जीवन का आनंद लेना है तो बस अपनी शारीरिक इच्छाओं को पूरा करते जाओ, और मैं वही करता था। इसीलिए व्यभिचार का पाप मैंने भी किया है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का पाप मैंने भी किया है, और इसीलिए मैं अपने तजुर्बे से बता सकता हूं कि उसके परिणाम कभी अच्छे नहीं होते। ऐसे संबंध कुछ समय के लिए तो आपको शारीरिक सुख दे सकते हैं, लेकिन कभी आपको संतुष्टि नहीं दे सकते और ना आपको शांति दे सकते हैं। मेरा एक जानकार था जो मुझसे उम्र में छोटा था और उसकी एक गर्लफ्रेंड थी। तो जब मैं मसीह में आ गया तो मैं उसे बाइबल के बारे में बताने लगा। मैं उसे बताता था कि व्यभिचार पाप है, एडल्ट्री इज अ सिन।
मैं भी पहले ये सब करता था, जैसे मैंने उसको बताया, लेकिन यीशु ने अपने वचन से मुझे बदल दिया और मुझे क्षमा कर दिया। तब वो हंसते हुए कहता था, भैया ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला रिश्ता इतना भी गलत नहीं है जितना आप बता रहे हैं। आपकी तो वही मिसाल हुई कि नौ नौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। मतलब आपने तो सब कुछ करके आनंद ले लिया, अब लोगों को प्रवचन सुना रहे हैं। अरे भाई मैं भी सब कुछ कर लूं पहले, फिर सुन लूंगा आपकी बात। तो मैंने उसे कहा कि दोस्त, बाहर से देखने में तो ऐसा ही लगता है कि गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बनाना, व्यभिचार करना, शादी से पहले यौन संबंध बनाना, ये सब बहुत सुख देता है, लेकिन सच्चाई इसमें नहीं है, इसमें बर्बादी है। रही बात मेरी, तो भले ही मेरी शादी हो चुकी है, लेकिन ये मत सोचो कि लोग शादी के बाद व्यभिचार नहीं करते। बहुत लोग करते हैं। आजकल की पीढ़ी तो सबसे ज्यादा करती है। अगर मैं परमेश्वर के वचन में नहीं बढ़ रहा होता तो शायद मैं भी व्यभिचार में ही होता, किसी पराये लड़के से संबंध बना रहा होता। ये मत सोचो कि व्यभिचार सिर्फ जवान ही करते हैं या कुंवारे ही करते हैं। नहीं, कोई भी इस पाप में पड़ सकता है अगर उसके पास परमेश्वर का वचन ना हो तो। कभी-कभी मैं सोचता हूं कि अगर परमेश्वर ने अपना कोई दास मेरे पास तब भेजा होता जब मैं जवान था, कुंवारा था, तो शायद वह इस व्यभिचार के पाप से और उससे होने वाली मुसीबतों से बच जाता। लेकिन फिर समझ आता है कि परमेश्वर ने ऐसा होने दिया मेरे जीवन में कि मैं अपनी इच्छाओं के पीछे भागूं, ताकि आने वाले समय में जब मैं अपने पापों से मन फिराकर अपना जीवन यीशु को दे दूंगा, तब व्यभिचार से संबंधित मेरे यही अनुभव काम आएंगे मेरे संदेशों में, ताकि युवा पीढ़ी को व्यभिचार के इस गंभीर पाप से बचाने में मैं अपना योगदान दे सकूं। आज की युवा पीढ़ी को मेरा संदेश ये है कि शैतान जो इस संसार का ईश्वर बना हुआ है, जैसा कुरिन्थियों के चार चार में लिखा है, उसने मनुष्य की आंखों पर पट्टी बांधी हुई है ताकि लोग यीशु के सुसमाचार को ना देख पाएं, ना समझ पाएं। शैतान ने अपनी चतुराई से, अपनी दुष्टता से वैलेंटाइन डे जैसे कई त्योहार खड़े कर दिए हैं, जो बाहर से देखने में तो एकदम मासूम और सुहावने लगते हैं, लेकिन उनके अंदर जहर भरा होता है, जो उसी को दिखाई देता है जो वचन में बढ़ रहा होता है। मैं जानता हूं कि वैलेंटाइन डे मनाने वाले हमारे कई दर्शक मेरे इस संदेश से सहमत नहीं होंगे, लेकिन हमने ये चैनल आपको बाइबल की सच्चाई बताने के लिए खोला है। हो सकता है कि आज आपको ये संदेश इतना समझ ना आए, लेकिन आगे जाकर ये आपके लिए ज़रूर लाभकारी सिद्ध होगा।
हो सकता है कोई यहाँ पूछे कि ब्रदर, क्या मैं अपनी पत्नी को वैलेंटाइन डे के दिन फूल भी नहीं दे सकता? अब मैं जानता हूँ कि आज बहुत से लोग बिना कुछ जाने वैलेंटाइन डे पर अपने प्रियजनों को, जैसे पति, पत्नी, माँ या बहन इत्यादि को सच्चे मन से फूल या गिफ्ट देते हैं और उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन फिर भी मेरा सवाल उस भाई से यही होगा कि आप अपनी पत्नी को उनके बर्थडे पर या शादी की सालगिरह यानी एनिवर्सरी पर भी तो फूल दे सकते हैं और शायद आप देते भी होंगे। तो फिर वैलेंटाइन डे में ऐसा क्या है जो आप उस दिन फूल देना चाहते हैं? इसका जवाब आपको मुझे नहीं देना है, बल्कि खुद सोचना है कि वैलेंटाइन डे कहाँ से आया। आज वैलेंटाइन डे किसका प्रतीक है? What does Valentine Day symbolize today? क्या एक ऐसा दिन जिसमें विश्व भर में वैलेंटाइन डे के नाम से व्यभिचार किया जाता है, क्या उस दिन अपनी पत्नी को फूल देना उचित होगा? कहीं ऐसा करके हम वैलेंटाइन डे को बढ़ावा तो नहीं दे रहे हैं? ये सब प्रार्थना पूर्वक सोचकर आप खुद फैसला कीजिए। जहाँ तक मेरी बात है तो मैं तो अपने को हर उस त्योहार से दूर रखना चाहूँगा जो समाज को गलत मूल्य सिखाता है, मनुष्य को पाप में गिराता है, जो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है। मैं यीशु में स्वतंत्र हूँ। अपनी पत्नी, अपने माता-पिता, अपने बच्चों के लिए मेरा जो प्रेम है वो साल के 12 महीने हैं। मैं कभी भी उनको फूल, चॉकलेट, गिफ्ट इत्यादि दे सकता हूँ। उसके लिए मुझे अन्य जाति के बनाए किसी ऐसे त्योहार की जरूरत नहीं है जिसमें पाप शामिल हो। अपने सभी युवा दर्शकों से मेरी विनती है कि आप वैलेंटाइन डे जैसे त्योहारों के झांसे में फंसकर परमेश्वर के वचन से दूर ना जाएँ, यीशु से दूर ना जाएँ। ऐसे काम ना करें जो परमेश्वर को नहीं भाते। परमेश्वर आपको यौन संबंध के, सेक्स के, रोमांस के, लव के सभी सुख देना चाहता है, लेकिन शादी के बाद अपनी पत्नी या पति के साथ, क्योंकि तभी आप इन सब का सच्चा आनंद उठा पाएँगे, क्योंकि तब प्रभु आपके साथ होगा। इसलिए बाइबल सिखाती है इब्रानियों के 13:4 में, विवाह सब में आदर की बात समझी जाए और बिछौना निष्कलंक रहे। मतलब बिछौना मतलब वो बेड जिसमें शादी के बाद पति पत्नी आकर पहली बार सोते हैं। तो वचन सिखाता है कि उसको पवित्र रखे, मतलब शादी से पहले कोई संबंध ना बनाए ताकि आपका बिछौना निष्कलंक रहे, क्योंकि परमेश्वर व्यभिचारियों और परस्त्रीगामियों का न्याय करेगा। तो परमेश्वर में आनंदित रहो, बहुत शांति मिलेगी। आमीन।